आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, दिन भर की तमाम बड़ी खबरों पे आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ सोनल। आज आपको ऐसे खबरों से रूबरू कराएंगे जो पॉलिटिक्स से सियासत के पन्नों पर एक नया इतिहास जोड़ते चलते आए हैं। मानहानि मामले में राहुल गांधी की याचिका पर 2 मई को सुनवाई करेगा गुजरात हाईकोर्ट। गुजरात हाईकोर्ट ने शनिवार को कहा कि मानहानि मामले में कांग्रेस नेता और पूर्व सांसद राहुल गांधी की अपील पर वह 2 मई को सुनवाई शुरू करेगा। सूरत के मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट कोर्ट ने मोदी उपनाम को लेकर 2009 लोकसभा चुनाव प्रचार के दौरान कर्नाटक में की गई उनकी टिप्पणी के लिए मानहानि के एक मामले में इस साल मार्च में राहुल गांधी को दोषी ठहराते हुए 2 साल की सजा सुनाई थी। उच्च न्यायालय में न्यायमूर्ति गीता गोपी के मामले से खुद को अलग कर लेने के बाद न्यायमूर्ति हेमंत प्रच्छक कांग्रेस नेता की अपील पर सुनवाई करेंगे। राहुल गांधी की तरफ से कांग्रेस नेता तथा वरिष्ठ अधिवक्ता अभिषेक मनु सिंघवी पैरवी कर रहे हैं। राहुल गांधी ने गुजरात उच्च न्यायालय में आपराधिक पुनरीक्षण याचिका दायर की है, जिसमें उन्होंने गुजरात सत्र न्यायालय के उस फैसले को चुनौती दी है जिसमें सत्र न्यायालय ने उसकी दोष सिद्धि और सजा पर स्थगन देने से इनकार कर दिया था। राहुल गांधी को सजा सुनाए जाने के बाद लोकसभा की सदस्यता से उन्हें अयोग्य करार दिया गया है और यदि उच्च न्यायालय उनकी याचिका को स्वीकार कर लेता है तो लोकसभा की उनकी सदस्यता वापस बहाल हो सकती है। उन्हें दोषी करार देने के बाद अपील के लिए 30 दिन का समय दिया गया था। अपनी अपील में राहुल गांधी ने कहा कि उनके सांसद होने के कारण अदालत ने उनके साथ कठोर रुख अपनाया। जज ने अप-, राहुल गांधी के इस तर्क को स्वीकार नहीं किया था और कहा कि वह यह साबित करने में असफल रहे हैं कि उनकी सजा को स्थगित न करके और उन्हें चुनाव लड़ने का अवसर नहीं देने से उन्हें स्थायी नुकसान होगा। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ। पीएम का जहरीले सांप वाले बयान पर जवाब, कांग्रेस ने अंबेडकर को कहा दगाबाज। कांग्रेस के जहरीले सांप वाले बयान पर पलटवार करते हुए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने शनिवार को कहा कि कांग्रेस ने फिर से उन्हें अपशब्द कहना शुरू कर दिया है। उन्होंने कहा, अपशब्दों की एक सूची बनाई गई है और उन्होंने मुझे इक्यानवे बार अपमानित किया है। बीदर जिले के हुमनाबाद में विशाल जनसभा को संबोधित करते हुए प्रधानमंत्री ने कांग्रेस पर तीखा हमला बोला। अपशब्दों के शब्दकोश पर अपना समय बर्बाद करने के बजाय उन्होंने अपने समय का सदुपयोग सुशासन और पार्टी कार्यकर्ताओं के कल्याण पर किया होता तो पार्टी इस दयनीय स्थिति तक नहीं पहुंचती। पीएम मोदी ने कहा, कांग्रेस ने भारतीय संविधान के निर्माता को गाली दी और लिंगायत भाइयों और बहनों बॉन्ड करने का साहस भी किया है। प्रधानमंत्री मोदी जी ने कहा कि कांग्रेस के शीर्ष नेताओं ने हमेशा महान व्यक्तियों को बदनाम किया है, आप इसके बारे में जानकर चौंक जाएंगे। बाबा साहेब आम्बेडकर ने एक सार्वजनिक संबोधन में विस्तार से सब कुछ समझाया। कांग्रेस ने उसे उन्हें राक्षस राष्ट्रद्रोही दगाबाज कहा। पूरे समय में कांग्रेस ने अंबेडकर को गाली दी और उन्हें बार-बार अपमानित किया। जो भी गरीब है और देश के लिए काम कर रहा है, कांग्रेस उसका अपमान करेगी। पिछले चुनाव में उन्होंने पहले कहा चौकीदार चोर है, बाद में उन्हें उन्होंने कहा मोदी चोर है और बाद में उन्होंने कहा ओबीसी चोर है। कर्नाटक चुनाव के दौरान वे लिंगायत भाइयों और बहनों को चोर कह रहे हैं। उन्होंने कहा अब आपने जिसे भी अपमानित किया है उन्होंने मुंहतोड़ जवाब दिया है और कांग्रेस कहीं न नहीं दिखी। महान हस्तियां कांग्रेस की शिकार है। उन्होंने अंबेडकर, वीर सावरकर को निशाना बनाया और मुझे निशाना बनाकर उन्होंने मुझे अपनी लीग में ला दिया है। आप कांग्रेस गालियां देने में व्यस्त रहे, मैं लोगों की सेवा पर ध्यान दूंगा। उन्होंने कहा, मैं यहाँ बहुमत की सरकार चाहता हूँ, मैं पूर्ण बहुमत दोहराता हूँ। विकास, इंफ्रास्ट्रक्चर और एफडीआई के लिए डबल इंजन वाली सरकार चाहिए। कर्नाटक को कांग्रेस एटीएम नहीं बनाना चाहिए, बल्कि देश के विकास इंजन के रूप में उभरना चाहिए। आइए बढ़ते हैं अगली खबर के तरफ। बिहार सरकार के निर्णय से नाराज वामपंथी दल शिक्षक नियुक्ति नियमावली में संशोधन को लेकर सीएम से मिलेगा प्रतिनिधिमंडल। बिहार में सत्तारूढ़ महागठबंधन सरकार में शामिल वामपंथी दलों ने नई शिक्षक नियुक्ति नियमावली को लेकर विरोध दर्ज किया है। नियमावली में संशोधन की मांग को लेकर वाम दलों का एक प्रतिनिधिमंडल मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से मुलाकात करेगा। वामपंथी दलों सीपीआई, सीपीएम और भाकपा माले एक ही एक बैठक शनिवार को यहां हुई। बैठक की अध्यक्षता भाकपा माले के वरिष्ठ नेता केडी यादव ने की। बैठक के उपरांत बाद वाम नेताओं ने संयुक्त बयान जारी कर कहा कि बिहार सरकार द्वारा लाई गई नई शिक्षक नियमावली पर शिक्षक संगठनों का विरोध है। वाम दलों का भी मानना है कि यह गठबंधन के 2020 के घोषणा के अनुरूप नहीं है। बैठक में कहा गया कि बिहार शिक्षक नियुक्ति नियमावली 2023 द्वारा वर्षों से कार्यरत नियोजित शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा देने का फैसला तो स्वागत योग्य है, लेकिन इस नियमावली में राज्यकर्मी का दर्जा देने की शर्त के रूप में परीक्षा आयोजित करने की बात से बिहार के लाखों नियोजित शिक्षक आशंकित है। इससे यह संदेश जा रहा है कि ये शिक्षक गुणवत्तापूर्ण शिक्षा देने के योग्य नहीं थे। नियोजित शिक्षकों ने सरकार के सभी प्रकार के कार्यों का लगातार संपादन करते हुए बिहार के शैक्षणिक व्यवस्था को सुदृढ़ करने में महत्वपूर्ण योगदान दिया है। ये शिक्षक बिहार सरकार द्वारा समय-समय पर निर्धारित मानकों के अनुरा-, अनुरूप बहाल हुए हैं। वाम दलों की मांग है कि सभी नियोजित शिक्षकों को महागठबंधन के 2020 के घोषणा पत्र के मुताबिक बिना किसी परीक्षा के सीधे राजकर्मी का दर्जा दिया जाए और जारी गतिरोध को खत्म किया जाए। बैठक में कहा गया कि नई शिक्षक नियमावली पर शिक्षक संगठनों और अभ्यर्थियों की आपत्तियों पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव को गंभीरतापूर्वक विचार करते हुए उसका निराकरण करना चाहिए। इस मसले पर वामपंथी दलों का एक संयुक्त प्रतिनिधिमंडल मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री से मिलेगा और नई शिक्षक नियमावली पर उठ रही आपत्तियों से उन्हें अवगत कराएगा। बैठक में यह भी निर्णय लिया गया कि महागठबंधन के अन्य दलों राजद, कांग्रेस और हम जदयू के राज्य नेतृत्व से भी बातचीत कर जा, की जाएगी। ऐसे ही दिन भर में और खबरों के साथ आपको रूबरू कराएंगे। तब तक बने रहिए MNS NEWS के साथ। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS NEWS.